हेलो फ्रेंड्स मैं Study91 चैनल से नितिन गुपता आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तों आज हम कवर करने जा रहे हैं घाटियों के बारे में आप देख रहे हैं Study91 और हम कवर कर रहे हैं GS Poynter में Indian Geography के सीरीज को दोस्तों यह जो सीरीज चल दे आपके सामने यह चौथा पार्ट है जो आज आप देखने वाले हो यह कौन सा पार्ट है चौथा पार्ट है तो जिन लोग ने पहला दूसरा और तीसरा पार्ट नहीं देखा है मैं चाहूँगा Please ओ लोग सारे पार्ट को देखते चलें और ज के बाद धर्रों के बारे में बात करेंगे तो नए नई चीज़े हम लोग देखतें चलेंगे देखतें कि घाटियों से संब्धित कौन कौन से प्रस्ण बनते हमारे एक्जाम में पहला प्रस्ण दे रहा है कि कुलू घाटी जिन पर्वत स्रेडियों के बीच में इस्ति उसका नाम बताईए तो दोस्तों याद रखिएगा धौला धर धौला धर और पीर पंजाल के बीच में इस्ति थे कौन कुलू घाटी अरे कुलू मनाली का नाम सुना ना कुलू मनाली ठीक है तो धौला धर और पीर पंजाल के बीच में कैसे याद रखोगे तो देखो डीडी डीडी माने धौला धर पीपी पीपी माने पीर पंजाल अकुलू मनलब केल केल ठीक है केलल तो याद रखो डीडी पीपी की बीच में कौन है के कलू ठीक है तो याद रखो डीपी की बीच में कलू तो ऐसे करके समझ लो याद कलो क्योंकि बड़ा इंपॉर्टेंट है और आता है यहां से प्रस्न अगला देरा नेलांग घाटी इस्थित है कहाँ पर है नेलांग घाटी तो याद रखेगा उत्तरा खंड में लोग क्या करते हैं गलती से आंग वांग छांग इस तरह के प्रस्न अगर आते हैं तो लोग पूरवी पूरोतर भारत के राजजियों को टिक करते हैं जैसे नागा लेंड डरुडान चला सम्मे घाल है वहाँ पर टिक कर देते हैं तो रटने वाली बात नहीं दोस्तों नेलांग घाटी याद रखेगा ये उत्तरा खंड में है नेलांग घाटी ठीक है अगला प्रस्न दे रहा है कुछ घाटियों का नाम दे रहा है और आपको सुमेलित करना है कि कौन से राज्य है फिलालो सही सुमेलित है यहाँ पर अबिलेबल है जैसे मरखा घाटी तो इसका नाम बहुत कम लोगों ने सुनागा मरखा घाटी ठीक है ये जम्मू कस्मीर में है जूकू घाटी ये कहाँ पर है नागा लेंड में इंपोर्टेंट है बहुत इंपोर्टेंट है जूकू घाटी नागा लेंड सांगला घाटी कहाँ पर है हिमाचल परदेश और यूथांग घाटी कहाँ पर है सिक्किम दोस्तों मैं आपसे कहूंगा कि चारो की चारो ये घाटियां आप याद कर लो क्योंकि अभी क्या करेगा न आपके एक्जाम में कुल्लू घाटि नहीं पूछने वाला आपसे यो कि बहुत साइ लोगों ने रट लिया है कि धौला धर और पीर पंजाल के वीच में कुल्लू घाटी, अभी पक्का वो जो question है वो change करेगा तो ये चारो के चारो आपके लिए नए है, मरखा घाटी, जम्मु कस्मीर जुकू घाटी, नागा लेंड, सांगला घाटी, हिमाचला, सांगला हिमाचला, ऐसे आत कलो, ठीक है उठांग घाटी, सिक्किम, ओके चलिए आगे देखते हैं निम्लिकित कथन सही है आपको देखना यहां क्या सही है मौन घाटी, मौन घाटी तो मूँ का घाटी मौन घाटी, सांगली, सांथी घाटी कई सारे language इसको बोला जाता है याद रगे, साइलेंट वैली, राष्ट्री वन के निकट पथरक डावू, जल बिद्धुत परियोजना बनाने का प्रस्ताव है ठीक है, तो बिल्कुल सही है यह राष्ट्री वन के रूप में भी फेमस है राष्टी उद्ध्यान के रूप में भी घोसित किया गया इसको साइलेंट वैली को और इसके पास में एक जल बिद्धुत परियोजना बन नहीं जिसका नाम है पत्थरक डावू ठीक है, और इसी के पास एक नदी है कुंती नदी, साइलेंट वैली के पास ये कुंती नदी, कुंती नदी मौन घाटी के वर्सा प्रचूर वनों से उद्भत होती है, ये भी अपने आप में सही है तो ऐसे ये नार्मल चीज दिया है, कथन कारक के रूप में यहां से प्रस्ण गुमा फिरा के तोड़ मरोड के बनाये जाते हैं, ठीक है, तो इसको थोड़ा ध्यान दीजेगा आप, और अभी चलिए अभी हम बात करते हैं दोस्तों, धर्रों के उपर और धर्रों से काफी सारा प्रस्ण हमारी एक्जाम में बनता है जैसे आपसे पूछता है कि सेला धर्रा इस्थित है, सेला धर्रा तो यह कहाँ पर है, अवडांचल प्रदेश में सेला धर्रा कहाँ पर है, अवडांचल प्रदेश में ठीक है, पाल घाट थाल घाट, भोर घाट, पाल घाट चार घाट है, ठीक है, इसको भी आपको बीच में है नीलगिरी ऊपर नल्ला मलाई बीच में नीलगिरी की सबसे उसी चोटी है दोद्दा बेट्टा और अन्ना मलाई का अन्नाई मुडी तो याद रखे रहे कि जो पाल घाट है या अन्ना मलाई और नीलगिरी के ठीक बीच में यहाँ पर है पाल घाट दर्रा याद थाल गाट भोर गाट दोनों लिपू लेक दर्रा कहाँ पर है ये कई बार आप से एक्जाम में पूछा है लिपू लेक दर्रा उत्तरा खंड में दोस्तों लिपू लेक दर्रा कहाँ पर है उत्तरा खंड में ले जाने का रास्ता किस दर्रे से गुजरता है तो याद रखो जो जिला दर्रे से तो ले लद्दाग जिला है तो इसे याद करो ले लद्दाग जिला है ये गुजरेगा जो जिला है तो जो जिला, जो जिला से गुजरता है ले जाने का मार्ग नाथुला दर्रा, नाथुला दर्रा यह कहां पर है नाथुला दर्रा है सिक्के में बहुत important है नाथुला दर्रा ठीक है यही से जो है चाइना जाने का मार्गी भी खुलता है नाथुला दर्रा 2006 में रियोपेन किया गया था सई सूमेलित है और पहाडी दर्रे और राज्यों के बारे में actually ये माना दर्रा नहीं दोसतों माना दर्रा है माना दर्रा नीती दर्रा ये दोनों कहाँ पर है उत्राखंड में ठीक जहां बदरी नात के दाननात वाला धामने उसी कास पास पड़ता है तो माना दर्रा याद करेगा यहां माडा लिखा है कोई दिक्कत नहीं जो जिला दर्रा यहीं से तो ले जाने का मार्ग मिलता है ठीक है न ले लदाख वाला जम्मू कस्मीर बनिहाल दर्रा बनिहाल को याद करो कहाँ पर उत्तरा खंड में, दोस्तों मैंने सभी दर्रों के बारे में एक वीडियो बनायों इस पिसली, ठीक है, आप चाहें तो देख सकते हैं, कुछ और दे रहा है दोस्तों, बुमला दर्रा, कौनसा दर्रा, बुमला, उपर दिया था सेला दर्रा, सेला दर्रा, ठीक है, ओभी अड़ांचल में था, तो बुमला दर्रा, जेलेपला याद रखियेगा, ये कहाँ पर है, सिक्किम में है, ठीक है, और मुलिंगला दर्रा, ये उत्रा खंड में, देखो कितना नाम सेम से में, बुमला, जेलेपला, मुमला, सिपकिला, चारो में ला लगा है, लेकिन चारो चार राज में है, इसलिए मैं बता रहा हूँ का आप एकदम रट लो, इसको याद कर लो, सिपकिला, हिमाचल परदेश, ठीक है न, सिपकिला, हिमाचल परदेश, मुलिंगला, उत्रा खंड, जेलेपला, सिक्किम, बुमला, और रांचल परदेश, दोस्तों, आप क् किसी बुक वगरा में, किसी कॉपी में, आपने नोट करके, उसको क्या करो, अच्छे से देख लो, दो थी इन बार, ताकि याद हो जाए, इसमें एक प्रशन इस बार जरूर आने वाला एक्जाम में, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, पक्का आएगा स्योर बता रहा ह है, पस्चिम से पूरब बोला है, मतलब इधर वाले से इधर की तरफ बढ़ना है, तब ही तो पूरब जाओगे, तो सीपकिला, सीपकिला, सीपकिला दर रहा है, यह हिमाचल प्रदेश में था, लिपूलेक आपका कहां पे था, उत्तरा खंड में था, नाथूला आपका कह कि में था, अब बोम डिला आपका अवडांचल प्रदेश में, दोस्तों फिर से बता रहा हूं, सीपकिला कहां पर है, हिमाचल प्रदेश, लिपूलेक, उत्तरा खंड, नाथूला, सीपकिला, बोम डिला, अवडांचल प्रदेश, बार बार जब आप देखोगे न, तब जाके चीजें याद होंगी, ऐसे नहीं याद होगा, ठीक है, थोड़ा सा मेहनत तो करना पड़ेगा न, आपको, आगे देखे, भारत के अत्रिक्त प्राइदुपी परवत निर्मित हुए, कौन-कौन सी युग में ये परवत निर्मित हुए थे, प्राइदुपी बारे, प्राइदुपी मलब जो नीचे का दक्षिर भारत है, मद्ध है और दक्षिर भारत, वहाँ पर, तो याद रहे के पेलियो जोईक महा कल्प में ये परवत निर्मित हुए थे, पेलियो जोईक, छोटा नाकपूर पठार का सरवाधी घना बसा जिला धनबाद है, धनबाद के लिए, बिल्कुल सही है, यहाँ पर कोयले का विसालतम भंडार है, और बहुत सारी कंपनीयों प्राइद भी यहाँ बना रखाए, ठीक है, चोटा नाकपूर पठार है, एक अग्र गंभीर पठार है, कैसा पठार है? एक अग्र गंभीर पठार है, तो ऐसे example के रूप मे दिया है ओके नीचे दिये गए मानचित्र पर विचार किजी क्या विचार करें भाई यह कुछ लोकेशन मत्य भारत में सत्पुला जैसे कुछ दे रहा है और नीची यह पस्चमी घाट जैसे फिलाल देखते हैं बोला ABCD तो उमको दिख नहीं रहा है और उमीद है कि आपको भी नहीं दिख रहा होगा फिलाल मानचित में ABCD द्वारा अंकित अस्थान क्रमसा कौन सा है तो बोला A द्वारा रिफ्ट घाटी है ठीक है बी द्वारा 36 गड़ का मैदान मतलब यहां पे कुछ आसपास सी में छोटा नाकपूर पठार मतलब यहां पे कुछ आसपास ठीक स्रिंखलाओं के मदि इस्थित कौन से बड़ाच्स प्रसंदेती है दोस्तों छोटा नाकपूर का जो पठार है यह आपके जार्खन 36 गड़वले एरिये में चला जाएगा दक्कन का पठार आपका महरास साइड में इधर नीचे साइड में आ जाएगा प्रायद वीपी प पठर का बीच में आजाएगा मालवा का पठार जो है हाँ यह देख लिजी देखे अरावली परवत आपका जा रहा है यह आपके राजस्थान के असपास किसी तुन में अब बिंद्य वाला इधर उत्तर पदेश में बिहार को थोड़ा फट टच करते हुए नीजी यंपी को चलते हुए धर जा रहा है और इसी के बीच में क्या है दोस्तों मालवा का पठार इस्तित है मालवा की गंगा किसे कहते हैं छिप्रा नदी को छिप्रा नदी को मालवा की गंगा कहते हैं ठीक है छिप्रा नदी किनारे कौन सा क्या बना हुआ है महाकाले स्वर जोतिलिंग उजहेन के बिल्कुल पास से भाता है, ठीक है? उनदी भाती है, तो याद रहें कि मालबा का जो पठार है, ये अरावली परवस्थाइड़ी और बिंद परवस्थाइड़ी के ठीक मद्य में इस्तित है, दंडे कारेड़ और आईए इसी के साथ अगले टॉपिक पर भी बात कर लेते हैं और अगला टॉपिक हम लोगों का जो है वो यहाँ पर है यहाँ पर है हिम रेखा एब हिमनद यह क्या है इससे संब्दिक टॉपिक देख लेजे हिमालय में हिम रेखा जो है वो कितने से कितने मीटर के बीच में ही में रेखा मैंने पता है क्या होता है मतलब उसे रेखा के उपर अगर जाएंगे तो आपको बरबारी वाले छेतर मिल जाएंगे मतलब बरफीले जो बरबारी होती नो वो इस्टार्ट हो जाएगा तो एक इसकी रेखा है, जिसको साइस से आईसोहिलियन बोलते हैं क्या, इस तरह से नाम है, ये तिरालिस सो से लेके 6000 मीटर के बीच में, इस थीत है, पूर में, सबसे बड़ा हिमनद कौन सा है, तो सियाचीन ग्लेसियर को कहा जाता है, सबसे बड़ा हिमनद, ठीक है, सबसे साइड माना दर रहा नीती दर रहा उसके और ऊपर चले जाओको तो चौरा बाड़ी ग्लेसियर है ठीक है हिमालय के हिमनदों के पिघलने की गति जो है सबसे अधिक है अच्छा इसी वज़े से पता है हिमालय से निकलने वाली नदियां सततवाहिनी बनी हुई है क्यों क्यों पर हिमनद जो है धीरे-धीरे पिघल रहे है उत्तराखंड के कुमाओ प्रचेत्र में अवस्थित हिमनद कौन सा है उत्तराखंड के कुमाओ वाले शेत्र में तो वहां है मिलाम हिमनद कौन सा हिमनद है यह थोड़ा सा नया है क्यों कि इसके बारे में सायद बहुत कम से भारत के दक्तन के पठार पर बैसालत निर्मित लावा सैलों का निरमार किस युग में हुआ है तो ये हम लोग question कर चुके हैं अब यहां बात करते हैं थोड़ा सा तटी रेखा के बारे में ठीक हैं आईए करी लेते हैं बात भारत की तट रेखा भारत का आउसद समुद्र तल ना पा जाता है हाँ ये प्रसने कई बार आपसे पूछता है जैसे जब आप रेखा रेखा रहता है समुद्र तल से इतने उचाई पर तो यार आखिर हो किस समुद्र तल की बात कर रहा है एक आउसद उचाई कहां पर माना जाता है तो याद रखेगा चेन्नई के तटको एक आउसद समुद्र तल के रूप में मापा गया है माना गया है और वहीं से उचाई जो है उसकी मानी जाती है ठीक है तो वो किसको चुना गया है मेन तो वो चन्नाई तटको भारत के प्रादेशिक जल शेत्र का बिस्तार कितना है तो याद रखे 12 समुद्री मील इसको इंगलिस में नॉटिकल मील भी बोलते हैं कितना नॉटिकल मील मतलब कि अगर मैं आपसे बात करूँ कि ये कुछ भारत की इस्तिती है क्योंकि जली शेत्र के बारे में बात कर रहा है ठीक है ये कुछ इस्तिती तो 12 नॉटिकल मील यहाँ पर मतलब इतने छेतर तक जो है भारत का अधिकार है ये इधर तक तो borderline से 12 nautical मिल तक ये जो अधिकार है भारत का प्रादेशिक जल छेतर का हलांकि अधिकार तो 200 nautical मिलते हैं लेकि 12 nautical मिल तक क्या है आप घूम टल के आ सकते हो कोई दिक्कत नहीं थीक है उसके बाद जाओगे तो आपको सेना जो है वो रोक लेगी जो नेवी लगी रहती है वो रोक लेगी अगर उससे आप जबरत्सी करोगे तो फिर आप मार गिराए जाओगे भारत की तर्टरेखा की कुल लंबाई कितनी है टोटर लंबाई कितनी तर्ट रिखा की तो 75-100 km सीदा सीदा याद कर लो 75-100 km लंबी है भारत की तर्ट रिखा भारत में सबसे अधिक लंबा समुद्री तर्ट रिखा की सराज जिएका है तो गुज़रात का पता है क्यों क्योंकि ये देखो कुछ इस तरह से बनावाट है ये तो पता है ये ऐसे आना ऐसे आना फिर अंदर आना फिर इतना बार जाना फिर इतना अंदर आना तो जब इसको ओपन कर दोगा तो पता चला सबसे लंबा हो जाएगा ठीक ओपन करने पर रसीक तरह बना कर खीज दो के तो लंबा हो जाएगा तो इस वज़ा से भारत का सबसे लंबा समुद्री तर्ट किस राज्य का है तो याद रखो गुजरात का अच्छा कितने राज्य ऐसे हैं जो समुद्री तर्ट से लगे हुए है तो कुल नौ राज्य है करकर रेखा कितने से गुज्जरती आठ राजयों से और कितने राजय ऐसे ने जो समुद्र से लगे हुए याद करके रखो बार-बार बोला कि प्राचीन भारती एतिहासिक भोगोल में रतनाकर नाम सुचक था थीक है थोड़ी सी बात करते हैं तो सो पश्चमी तट के बारे में और फिर जो है अपना चैप्टर हम लोग क्लोज कर देंगे भारत वर्स के पश्चमी तटी सहरों में ठीक है कुन्नूर, नागर कोईल, जंजीरा और सिंधु दूर्ग का अच्छा आगे देखें आपको यत्र तत्र कुछ अनोखे डेनमार्क वासी मिल जाएंगे परंतु उसका कारण यह है कि डेनमार्क की चौकी हुआ करती थी यह अनोठा नगर, उसका दुर्ग, सुन्दर गिर्जागर, नया जेरुसलम, सुनी, सड़के और उजड, तताग्र, सम्मिल कर एक अद्भुत रत्न बन जाते हैं यह उक्तिकी सस्थान के बारे में किया जा रहा है, तो याद रखें तमिल नाडू के तट के बारे में किया जा रहा है झ्योंकि पता है, जो डेनमार्क वाले ऐाये थे, डेनमार्क कंपनिया, जैसे सबसे आने का कम थै लोगों के आने का कम कह रहा है तो जयद रखेंगा P, D, A, D, F ठीक है, तो P माने पूर्टरगाल, D माने डच, A माने अंग्रेज, और D माने ऋंग्रेज आपको दिख रहा होगा, देखो, इस तरह से यहाँ सी, यह वाला पोर्सानी भारत का, ठीक है, यह नौटकल मील वगर वारे अरिया दिखा रहा है, इधर जो आपका स्रिलंका वगरा है, नीचे आपका जो हिंद मासागर दिख गया, ठीक है, इधर अरब सागर होगा, इधर बंगाल की खाड़ी होगी फिलाल बोल क्या रहा है इसके बारे में देखते हैं भारत के 30 छेत्र पर ये भाग द्योतित हैं तो अंतर जलिये उच्चावच रेखा अच्छ तो ये जो रेखा दिखा रहा है इस तरह से खाना खाना बना कर ये अंतर जलिये उच्चावच रेख फिर से आग है जंजीरा उडूपी ओरोविले तूती कोरिन सहरों में से भारत के पस्चमी तरट पर अवस्थित सहर हैं तो अभी हमने पीछे पड़ा था कि जंजीरा जो है सबसे पस्चमी अवस्थित है सबसे उत्तर में सबसे उपर साइड है तो जंजीरा हलांकि जो किनार पर है और उडूपी यह भी है और विले और तूती कोरिंग क्या है यह समुद्र तड़ पर इस्थित नहीं है बीच में है ठीक है और विले और तूती कोरिंग औरे विले थमको लगता है वहां पर पढ़ेगा औरे विले में आस्त्रम हीया ना ऐसे परश्चन है ना कि हो सकता है कि आप पहली बात सुन हिंए उनके बारे में तो उसमें गलती की है, गलती आपकी है कि आपने कभी ध्यान नहीं दिया, जबकि क्वेशन यहां से बनते हैं, तो देखी होता क्या है, मैं इसके बारे में तुरह बता दूँ, बीच का नाम सुना आपने, बीच, जैसे आप लोग जाते हैं कि मुंबई अगरा तो सुते गुमने, जैसे कालांगुट बीच, कालांगुट बीच, पूस्ता आप से ग्याम कि कालांगुट बीच कहां पर है, तो याद रखेगा कालांगुट बीच दोस्तों गोवा में है, कहां पर है, गोवा में, उसी तरह से पूस्ता, इसे मरीन बीच कहां पर है, ऐसे पूस्ता सागरपूरी ने कुछ है नहीं तो दीघा बीच जो है वो कहाँ पर है पस्चिम मंगाल में गोपालपूर बीच कहाँ पर है उडिशा में कालाङगुट बीच गोआ में मरीना बीच तमिलनाड़ू मरीना बीच बहुत सबसे लंबा बीच साइध इसी को बूला या थे मरी ना बीच को ठीख बहुत लंबा है अगला दिए तमिलनादू के तमिलनादु और आंदरप्रदिस के तट का नाम क्या है तो और कोरो मंडल तट है रहाज भारत के तटों में क्रिष्णा डेल्टा एवं केप के मोरीन के मद्द इस्थित है केरो मंडल तट अच्छा अच्छा तो क्रिष्णा डेल्टा मतलब उपरी साइट केप के मोरीन पॉइंट अब देखो मैं बता दे रहाँ आपको यह थोड़ा सा फिगर ड्रा करना पड़ेगा यह नीचे का कुछ ऐसे है तो देखो आंद्रपदिस तमिल नाडू के तट का नाम कोरो मंदल तट है इधर कोरो मंदल तट यह कोरो मंदल तट ठीक है और किष्णा डेल्टा है केप के मोरीन यह इधर आपका किष्णा डेल्टा यह आपका किष्णा डिल्टा है यह केप के मोरीन है और केप के मोरीन सबसे आखरी पॉइंट है भाई ठीक है हलांकी जो हम लोग इंद्रा पॉइंट की बात करते हैं वो तो आपके ग्रेट निकोबार में है अंडबान निकोबार दीप समूपर वहाँ पर है यहाँ भारत मे कन्या कुमारी पे जो एग्धम आखरी पॉइंट हो केप कमोरीन ही है तो याद रखे गा इसके ठीक बीच में एक कोरो मंडल तर्ट इस्थित है केप कमोरीन के नाम से जाना जाता है कन्या कुमारी को तो इस तरह घुल करना चैसिये बस करनू कि दीप समूप उम लोग पढ अगर से दो ही है तो दोनों के वारे में जान लीजिए अंडमान और निकोबार दीप समू का सर्वोच सिखर क्या है तो कल्याण सिखर पल्याण सिखर या सेंडल पीक अक्सर जो जादा तर नाम देता हो सेंडल पीक देता है पल्याण सिखर नहीं देता है और यह सेंडल पीक वो ग्रेट निकोबार में है वो कहाँ पर है ग्रेट निकोबार में तो ध्यान देना पड़ता है अंडबान वो निकोबार द्वीप समू इस्थित है कहाँ पर बंगाल की खाड़ी में यह तो ठीक है अंडवान निकोबार दीप समय दीपों की संख्या कितनी है तो है तो 500 सदीक लिए उसकी गंड़ना नहीं है ठीक है क्यों क्यों कि आदमी लोग नहीं है छोटे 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 से सब काउंट करके बता रहा हूँ तो ऐसे टंपरेरी में कहीं 220 दिया है कहीं 256 दिया है कहीं 500 दिया है तो आप उसके बारे में मट टेंसन लो ठीक है 10 डिगरी चैनल पिथक करता है ये काम का है 10 डिगरी चैनल जो है दोस्तों ये अंड़मार और निकोबार को अलग करता है कि उपर अंड़मार नीचे निकोबार है इसी तरफ जो 8 डिगरी चैनल है माल दिव को किस से कवर करता है क्या नाम है आरण माल दिव को मिनी काय से ये अलग करता है 8 डिगरी चैनल 10 डिगरी चैनल जो है अंड़मार को निकोबार से 10 अंस जलमार्क द्वारा आपस में प्रिथक किया जाता है वही अंडमान निकोबार को, हिंदी में देरा नाम बैरन दीप अवस्थित हैं बैरन एक मात्र जो है जागरी ज्वाला मुखी भारत में अगर है कहीं पर तो है बैरन दीप, हलांकि दो है वो दोनों के दोनों अंडमान निकोबार तो वो कॉंकर्ण तर्ट बोला जाता है, ठीक है, कॉंकर्ण तर्ट, ओके, चली, आगे देखिए, आगे बोल ला है कि भारत का वह दूइप, जिसका उद्गम ज्वाला मुखी दूइप है, तो तो मैंने आपको बताए कि बैरन दूइप, सिरिहरी कोटा दूइप इस्थित ह है कहाँ पर सिर्प कोटा दोए यहीं से तो भुली-कट जहिल के समीप फुली-कट जिल के समीप ठीक स्री-स região से तू जिसको एड मंजल ब मोलते हैं वह कहां से सूरू होता है तो जो सूरू होता है दोस्तो धर्निस अथागर में है बारत का प्रवाल दीप भी किसे काते हैं तो सब सबस्थ C पस्चिम भारत में एकदम ठीक केरल से सीधा आगे जाएंगे तो मिलेगा वहां पे जादा तिनिमासी जो है मलयालम भासा ही बोलते हैं इसलिए उनको केरल में ही सामिल के आता है जो है द्यूपो का समू लक्षुदीप ये प्रवालों से हुआ है तो मैंने बता दिया कुल 36 हैं तो बहुत सारे लेकिन लक्षुदीप में इस्पेसली 36 हैं जहां पर आदमी लोग रहते हैं भटकल अर्नाला मीनिकाय एवं हैंन्री द्यूपों में से भारती तर्टरिका के सुदूर वरती द्यूपों की स्रणी में आता है कौन सा आता है तो मीनिकाय माल द्यूपों म मिनिकाय से कौन अलग करता है आठ डिग्री चैनल मैंने बता है ना आठ डिग्री चैनल जो है वह अलग करता है भारतेवान स्री लंका के मद्ध द्वीप इस्थित है उस द्वीप का नाम बताइए रामिस्वरम रामिस्वरम पता है पंबन द्वीप पंबन एक्शली मुस सालसेड दूप क्या पढ़ते हैं सुमेलित करना है वेयंत सयोधर इस्तिति अच्छा यह अलग-अलग दूप्यों का नाम दे रहा है तो इसमें से बहुत कम दूप्यों का नाम ने आपने दमन दूप्यों सुना होगा अपने द्वारिका तो गुजरात की संगेशना कुछ इस टाइब की है तो ये जो खाड़ी है इसके आसपास के सित्व जो खाड़ी है कच की खाड़ी पहले क जो नीचे वारी खाड़ी आएगी ये खंभात की खाड़ी क ख याद रखेगा जो यहाँ पे तेरा वेयंद सयोधर द्वीप ये कच की खाड़ी में है और पीरम द्वीप जो है खंभात की खाड़ी में द्वारी का अरब सागर तट पर है और द्व जो है कठिया वार तट गुजरात के तट को कठिया वार तट भी कहा जाता है गुजरात के तट को जाएंगे तो कोरो मंदल तठ हो जाता है कोरी क्रिक कहां पर इस्थित है तो कोरी क्रिक दोस्तों कक्च के रन में है और यहां पर पाकिस्तान के साथ विवाद भी चल ला है ठीक है कोरी क्रिक सर क्रिक विवाद आतो गया है सरक किसा के साथ है तो भारत पाकिस्तान के साथ है दोस्तों आज के लिए इतना ही करें थोड़ी थोड़ी टौपिक में लोग कवर करते रहेंगा तो बहुत जल्दी कवर हो जाएगा पूरे के पूरे जियोगराफी को कवर करेंगे और बहुत जल्द अ nosटों अhas पोईंटर्स श्टार्ट करने वाले है और हिस्ट्री आप स्टार्टर करने हैं ठीक है और देखे अभी मैं थोड़ी सी बाते आप से करना चाहता हूं आप बुरा मत मानना देखो कि हाया थोड़ा सा टाइम नहीं मिल पा रहा है और आपको पता होगा कि इसी महिने जो सामने अप्रेल आ रहा है 18 अप्रेल को जो एक खुद मेरी साधी है इस वज़त से आप समझ सकते हो कि बीजी तो रहूंगा जाहिर सी बात अगर आपकी होती तो सायद आप भी बीजी होती है अब तो एक दिन महीने पहले से क्लास छोड़ देते ना अगर आपकी साधी पड़े तो पढ़ाई करोगे नहीं करोगे ठीक है तो फिर भी मैं टाइम निकाल के आपके लिए इतना कर रहा हूं तो जो सब्जेक्टिव पोर्शन हम लोग कवर करते थे ना लिख लिख कर जो मैं पढ़ाता था वो अभी मैं लिख नहीं पाऊंगा क्योंकि सामने जो आर्ट तरिक स समिच्छा अधिकारी का एकजाम है और फिर मुझे भी घर निकलना है और इसी वज़ा से मैं ये पीडिया पढ़ा रहा हूं कि यार आपका नुकसान नहीं हो तो आगे आने वाले पूरे के पूरे अप्रैल सेशन में दोस्तों हम लोग सिर्फ और सिर्फ पीडिया पे बात करेंगे और इससे क्या होगा ना कि कम सकम आपका रूटीन खराब नहीं होगा क्योंकि मैं लिख नहीं सकता उतना ज्यादा आप खुद नहीं लिख पाओ गयार क्योंकि पता एक टॉपिक लिखने में तीन चार गंटे का समय लगता है मतलब एक वीडियो बनाने में मुझे लिख करके कम सकम चार से पांच गंटे का समय लगता है तो उतना वीडियो लिखा ही नहीं जा सकता इस वज़े से पीडिये को पढ़ाया जाएगा एक मैने तक उसके बाद ही आपकी क्लासेज जो है रेकलर हो पाएंगी तो उसके लिए मैं छमा चाता हूँ दोस्तों फिला धन्यवाद आपका थैंक यू थैंक यू सो मच